साथियों, आज बात करेंगे ईश्वर की कृपा कैसे प्राप्त करें, परम पिता परमात्मा का आशीर्वाद कैसे प्राप्त करें। बहुत ज़्यादा आसान है ईश्वर की कृपा को प्राप्त कर लेने का। और इस बात को आपने गहराई से समझ लिया, ठीक से समझ लिया, तो आप ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बरसेगी, इतनी बरसेगी आप संभाल नहीं पाओगे। यहां मैं थोड़ी सी बात कहना चाहूंगा मेन विषय पर आने से पहले। आप सभी अपने माता पिता से कितना जुड़े हैं मैं नहीं जानता, लेकिन जो संदेश मैं देना चाह रहा हूं वो ये है कि सभी अपने माता पिता से उतना नहीं जुड़े। आमतौर पे देखने में आता है माता से बहुत अधिक जुड़े रहते हैं लोग, पिता की अपेक्षा माता से ज्यादा जुड़े रहते हैं। अपवाद भी होते हैं जो माता से भी जुड़े नहीं रहते। माता से जुड़े रहने का कारण है क्योंकि माता, आप अपनी मां से उस समय से जुड़े हुए हैं जिस समय आपका जन्म भी नहीं हुआ था। जन्म से नौ महीने पहले से आप जुड़े हुए हैं। नौ महीने आप जिस मां के शरीर में स्थान ग्रहण किए रहे हैं, जहां पोषण प्राप्त किया आपने, और जन्म लेने के बाद सालों उसी माता के स्तन से पोषण लिया है आपने, और उसी माता की उंगली पकड़ के चले हैं, उसके लाड़ प्यार में आप बड़े हैं। माताएं बहुत प्यार करती हैं। इसका अर्थ ये नहीं है कि माताएं ही प्यार करती हैं, पिता भी बहुत प्यार करते हैं। जितने भी कवि हुए माता पर उन्होंने बहुत लिखा, मां पे बहुत लिखा गया है। मां के ऊपर इतना लिखा है, बहुत सारी कविता, बहुत सारे पद माता के ऊपर लिखे गए हैं, लेकिन पिता के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा गया है। जबकि पिता का योगदान कम नहीं होता। पिता कठोर दिखाई देते हैं, क्यों दिखाई देते हैं? पिता एक आपका ऐसा सुरक्षा कवच है जो कि अपनी फैमिली का बिल्कुल इस तरह से सुरक्षा किए हुए है जैसे एक बॉर्डर पे सिपाही दुश्मन की गोलियों को झेलता है। माइनस टेम्परेचर में जहां बर्फ जम जाती है उन स्थितियों में रहता है, हाई डिग्री टेम्परेचर में रहता है जहां आग बरसती है। तो ये सब एक पिता फेस करता है अपनी फैमिली के लिए। ऐसे में वो लाड़ प्यार नहीं करेगा। जो व्यक्ति समस्याओं से जूझ रहा है, आपकी सुरक्षा में लगा हुआ, उसके पास इतना समय भी नहीं है कि वो अपना लाड़ प्यार दिखा सके। उसके चेहरे पर कठोरता के सिवा आपको कुछ नहीं दिखाई देगा। तो यहां ये समझ लीजिए, पिता की भूमिका कम नहीं है, बहुत बड़ी भूमिका है। माता की भूमिका तो है ही, एक बात से इस बात को टॉपिक को खत्म करके मैं आगे बढ़ाऊंगा। जब भी आप पे कोई छोटी बात आती है, छोटी मुसीबत आती है, छोटी तकलीफ आती है, तो आपके मुंह से निकलता उई माँ। कांटा भी चुभता है तो आपको सबसे पहले आपके मुंह से निकलता उई माँ। लेकिन जब कोई बड़ा संकट आता है, बड़ी विपता आती है, तब आपके मुंह से निकलता बाप रे। तो माँ छोटी मुसीबत में काम आती है, बाप बड़े संकट में काम आता है। इस चीज को आप समझ लो और हमेशा याद रखो, अगर आपने अपनी माता का, अपने पिता का दिल से आशीर्वाद नहीं ले पाए, अगर अपने माता पिता के दिल से गहराइयों से आशीर्वाद ना ले पाए, तो किसी गुरु का, किसी ईश्वर का कोई आशीर्वाद आपके लिए फलदायी नहीं हो सकता। ये लिख लीजिए। और साथियों, अगर किसी कारण से आपके माता पिता की आंखों में आपकी वजह से, आपके कारण आंसू आते हैं, तो कुदरत भी आपको माफ नहीं करेगी, भगवान भी माफ करे नहीं करेगा, ईश्वर भी माफ नहीं करेगा। तो जितना हो सके आप अपने माता पिता को सम्मान दीजिए, प्यार दीजिए। और यहां मैं उन महिलाओं से, जो अपनी उन बेटियों से भी कहना चाहूंगा जो अपने सास के प्रति, दोनों से कहना चाहूंगा, सास बहू भी अगर मां बेटी की तरह रहें तो स्वर्ग बन जाएगा। तो इससे आगे मैं अपनी बात शुरू करता हूं, ईश्वर की कृपा कैसे प्राप्त करें, कैसे प्राप्त कर सकते हैं हम ईश्वर की कृपा। भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं, तू अपने अच्छे बुरे जो भी कर्म हैं सब मुझको समर्पित कर दीजिए। तो यहां समझ लीजिए, भगवान स्वयं कह रहे हैं कि अपने अच्छे या बुरे कर्म मुझे समर्पित कर दे। जब आप ऐसा करते हैं, बुरा तो आप कर ही नहीं सकते, क्योंकि आप ईश्वर के संरक्षण में हैं। जो भी आप करेंगे ठीक करेंगे, क्योंकि जब आप प्रभु को समर्पित करते हैं, अपने हर अच्छे बुरे कार्य को प्रभु को समर्पित करते हैं, तो प्रभु आपसे अच्छा ही होने देते हैं, बुरा आपसे नहीं होने देते। तो इससे अब मैं आगे एक छोटी सी कहानी से अपनी बात को थोड़ा समझाने का प्रयास करता हूं आपको। एक राजा और उसका एक मंत्री, दोनों में बहुत घनिष्ठ मित्रता थी, बहुत अच्छे दोस्त थे दोनों। शिकार पर भी जाते थे राजा, तो मंत्री अवश्य साथ में होता था, सैनिक होते थे, साथ में मंत्री अवश्य होता था। और मंत्री का हमेशा एक ही हर बात के लिए जुमला था, हर बात के लिए एक ही बात बोलता था वो, जो हुआ अच्छा हुआ, भगवान जो करते हैं अच्छा करते हैं, ईश्वर जो करते हैं अच्छा करते हैं। ये उसका एक जुमला था। तो साथियों, जब जंगल में शिकार करने के लिए राजा और वजीर गए, धनुष पर तीर चढ़ाते हुए किसी तरह राजा की उंगली कट गई, खून बहने लगा, चोट ज्यादा थी। वजीर के मुंह से, मतलब मंत्री के मुंह से निकला, चलो अच्छा हुआ, ईश्वर ने अच्छा किया। अब राजा को क्रोध आ गया। राजा बहुत क्रोधित हुआ और इतना क्रोधित हुआ कि उन्होंने उसी समय सैनिकों को आदेश दिया कि मंत्री को गिरफ्तार कर लो, अरेस्ट कर लो और उसे ले जाकर जेल में डाल दो। तो मंत्री को ले जाकर जेल में डाल दिए गए। राजा जो है वापस महल में आ गए। दो दिन बाद फिर जो है राजा शिकार के लिए गए, तो मंत्री तो जेल में बंद थे, तो राजा अकेले गए और सैनिकों की टुकड़ी के साथ। अब इत्तफाक या जो भी स्थितियां ऐसी हुई, शिकार करते हुए राजा ज्यादा आगे निकल गए और उनके सैनिक पीछे रह गए। और इस आगे निकल जाने के चक्कर में, इस आगे निकल जाने के कारण सैनिक और राजा बिछुड़ गए। अब राजा सैनिकों को ढूंढ रहा है, राजा सैनिक राजा को ढूंढ रहे हैं, दोनों में मिल किसी को कोई नहीं रहे। अब राजा बहुत घने जंगल में पहुंच गया। वहां पर एक नरभक्षी कबीला, राजा उनके चंगुल में फंस जाते हैं। वो राजा को बांधकर अपने मुखिया के सामने पेश करते हैं, जो कबीले का मुखिया था। तो मुखिया बड़ा प्रसन्न हुआ, बोला कि जो है हमें कल जो है अपने देवता की बलि देनी है और मानव बलि देते हैं हम हमेशा, कितनी बड़ी कृपा है ईश्वर की, उनने इतना अच्छा जो है बलि भेज दी। तो अब राजा को ले जाके बंद कर दिया गया। अब दूसरे दिन उन्हें बिल्कुल स्नान वगैरह करा के, अच्छे वस्त्र पहना के, गले में माला वगैरह डाल के बलि वाले स्थल पर उनकी जो, जो भी देवता थे उनके सामने, सामने जो बलि का स्थल था उस पर लाया गया। अब उनकी बलि देने की तैयारी पूरी हो चुकी थी। अचानक उनका एक पुरोहित जो था, जो मेन पुरोहित था, उसकी नजर राजा की उंगली पर पड़ी। तो पुरोहित ने कहा मुखिया से, यह बलि नहीं हो सकती। मुखिया ने पूछा क्यों? किसकी उंगली कटी हुई है और बलि में साबुत, मतलब बिल्कुल ठीक ठाक फ्रेश ही मनुष्य की बलि दी जाती है, जो तो पहले से कट लगा हुआ है, ये बलि स्वीकार नहीं होगी। तो मुखिया बड़ा सोच में, क्या करें। आखिर निर्णय ये लिया गया कि राजा को छोड़ दिया जाए। अब राजा को छोड़ दिया गया, राजा बड़ा खुश जैसे तैसे अपने महल में आ गया।
अब राजा सोच रहा है कि वजीर ने मुझसे, मंत्री ने मुझसे कहा था कि उंगली कट गई, ईश्वर ने बहुत अच्छा किया, अच्छा हुआ, वास्तव में अच्छा हुआ, मेरी उंगली कट गई और अगर उंगली ना कटी होती तो आज मेरी बलि हो जाती। तो तत्काल राजा ने सैनिकों को आदेश दिया, मंत्री महोदय को बिल्कुल आजाद करके मेरे सामने लाया जाए। तो मंत्री महोदय को आजाद करके उनके सामने लाया गया। राजा ने उनसे अनुनय विनय के साथ उन्हें उनके आसन पर बिठाया और फिर हंसते हुए, दोस्त थे, मित्र थे, हंसते हुए एक बात पूछी कि आपने ये कहा, उंगली, मेरी उंगली कटी, आपने कहा कि चलो अच्छा हुआ, और वास्तव में अच्छा हुआ, मेरी बलि होते होते बच गई। लेकिन तुमने जो मुझसे ऐसा बोला, ये तो तुम्हारे साथ बहुत खराब हो गया, तुम्हें कई दिन की जेल भुगतनी पड़ गई, कई दिन कारावास के काटने पड़े। तो मंत्री बोला, ये भी प्रभु अच्छा हुआ, ईश्वर ने ये भी अच्छा किया। राजा वो आश्चर्य में कि ये अच्छा कैसे हुआ? तो वजीर बोला, महाराज अच्छा इसलिए हुआ, अगर आपकी उंगली नहीं कटती, मैं आपको ऐसा नहीं बोलता, तो आप मुझे कारावास नहीं करते, मुझे जेल में बंद नहीं कर देते। अगर आपने मुझे जेल में बंद ना किया होता तो मैं आपके साथ होता, हम दोनों पकड़े जाते हैं। आपकी कली उंगली में चोट लगी थी इसलिए आप तो बच जाते, लेकिन मेरी बलि हो जाती। समझ रहे हैं इस कहानी के संदेश को? तो ईश्वर जो करते हैं, जो परम पिता कर, परमात्मा करते हैं आपके लिए, वो हमेशा अच्छा करते हैं। हम सब परम पिता परमात्मा की संतान है, उनका अंश है, उनका अंश हमारे अंदर है। परम पिता परमात्मा साक्षात हमारे अंदर विराजमान है। और हमारे परम पिता परमात्मा जो हमारे परम पिता हैं, कोई पिता अपने बच्चों का बुरा नहीं चाहता, तो हमारे परम पिता परमात्मा हमारा बुरा कैसे चाह सकते हैं? वो हमेशा हमारा अच्छा चाहते हैं। बस आप उनकी बात को समझो, उन्हें सुनो, उनसे बात करो, और जो भी अच्छा या बुरा करते हैं आप, वो उनको समर्पित करो, तो आपका ईश्वर से संवाद होगा, संवाद बनेगा ईश्वर से। आपकी अंतरात्मा आपको मार्गदर्शन देगी, जो कभी गलत नहीं होगा, हमेशा ठीक होगा, सही ठीक दिशा में लेके जाएगा, आपको सफलताओं की सीढ़ियों पर चढ़ाएगा, आप बहुत सफल व्यक्ति बनेंगे। तो मैं समझता हूं इस छोटे से वीडियो से, एक छोटी सी कहानी से आप बहुत बड़ी बातें समझ पाए होंगे। तो आप सभी खुश रहें, प्रसन्न रहें, स्वस्थ रहें, इसी कामना के साथ आप सभी को बहुत बहुत प्रेम और बहुत बहुत आशीर्वाद।